नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने वादा किया था आपसे कि मैं बहुत जल्दी से इसका अगला भाग लेकर के आऊंगा, तो आपके समक्ष मैं चत्वारः वेदाः नामक पाठ का दूसरा भाग लेकर के आया हूं। तो आप लोग सजग हो जाइए, तैयार हो जाइए और अपनी पुस्तक को अपने सामने रखिएगा। ध्यान रखें, हमारे कक्षा नौवीं के विद्यार्थी सभी अपनी पुस्तक को अपने पास रखेंगे और हम पाठ जो पढ़ रहे हैं वो हमारा चतुर्थ पाठ चत्वारो वेदा, ठीक है ना। चार वेदों पर हमारी चर्चा चल रही थी, जिसमें से दो वेदों का अध्ययन हम पहले भाग में कर चुके थे, जिसमें हमारा प्राचीन वेद था ऋग्वेद और यजुर्वेद, इस पर हम चर्चा कर चुके थे। अब हमारा चलेगा द्वितीय भाग। दूसरे भाग में हमारा जो अगला वेद होगा वो लिखा हुआ है सामवेद, ठीक। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं ऋग्वेद पर और अथर्व वो यजुर्वेद पर आपसे चर्चा जरूर करूंगा। बात करें कि ऋग्वेद पर एक पुनरावृत्ति आपको करवाता हूं, आपके माइंड में एक सेटअप बनाता हूं, जिससे कि आपका ये दूसरा पार्ट आपके उस पहले पार्ट से टच में हो जाए, ठीक है ना। क्योंकि जब कहानी को पूरा एक हम फ्लो में लेकर के चलेंगे, जिससे हमारा पूरा पार्ट कंप्लीट होता है। आपको अपनी पुस्तक जरूर पास में रखना है, आपको अपनी बुक जरूर पास में रखना है, ध्यान रखें। और हाथ में पेन होना चाहिए, जिससे कि आप कहीं पर भी कोई चीज आपको समझ में आती है तो आप मार्क कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको बताऊं कि ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में 1028 हमारी सूक्तियां बतलाई गई थी। ऋग्वेद सर्वप्राचीन वेद बताया गया था, सबसे बड़ा वेद बताया गया था, 10 मंडलों में विभक्त बताया गया था। इसमें उसमें 10,552 क्या थे, ऋचाएं अर्थात मंत्र थे। इस प्रकार से उन्होंने ऋग्वेद के बारे में चर्चा की। ऋग्वेद के बाद यजुर्वेद आया था। यजुर्वेद में 1975 मंत्रों का समावेश किया गया, दो भागों में विभक्त किया गया, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद उत्तर भारत की संस्था, उत्तर भारत की हमारी जो संस्कृति है वहां पर ज्यादा प्रचलन है। कर्मकांड आदि यज्ञ आदि कर्म में इसका प्रयोग किया जाता है। यजुर्वेद को यज्ञ वेद का सिरोधार भी माना जाता है, ठीक है ना। तो यहां तक छोटे-छोटे प्रश्न जो हमारे बन रहे थे उन पर चर्चा हुई थी, लेकिन अब हम करेंगे सामवेद। तीसरा वेद हमारा कौन सा है, सामवेद। तो सामवेद पर चर्चा करने से पहले आप सामवेद के बारे में जानें, सामवेद से बनने वाले प्रश्नों के बारे में जानना है और फिर इसके बाद हम आगे क्रम गति करेंगे, ठीक। चलिए देखिए, लिखा हुआ है, देखें सामवेदः, सामवेदः प्रायेण ऋग्वेदस्य गेयात्मकैः मंत्रैः संकलितः, तत्र यज्ञे समाहुतानां देवानां प्रसादनं लक्ष्यम् अस्ति, प्रसादनं च गानेन भवति, प्रसादनं प्रसादनं च गानेन भवति। अतएव सामवेदस्य गायकाः उद्गाताराः कथ्यन्ते।
भारतीय संगीतम सामवेदा देव प्रारभते। सामवेदे अष्टादश पंच सप्तति मंत्राः सन्ति। सामवेदश्च पूर्वार्चिक उत्तरार्चिक भागयोः विभक्ता। पूरा आप एक एक शब्द को पढ़ा है, केवल क्या किया है, पढ़ा है। अब इसको थोड़ा सा आप पहले इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी देखें, फिर मैं आपको इसका अर्थ बता रहा हूं कि कैसे ये हमारा वेद बनेगा। सामवेदा की बात करें हम तो इसमें प्रथमा विभक्ति का हमारा कौन से कौन सा मंत्र हो जाएगा, वो प्रथमा विभक्ति का एक वचन सामवेद, साम वेदाः। ठीक है, ये प्रथमा विभक्ति है और एक वचन है। प्रथमा विभक्ति है, एक वचन है। क्यों? आप साम को थोड़ी देर के लिए हटा दीजिए, वेद बस को ले लो। तो वेद में दा में देखें छोटा आ है, वेद में क्या है देखो ये लिखा हुआ है वेद, वेद में दा है, दा में क्या है छोटा आ है। तो ये लिखा हुआ है हमारा राम, राम के माँ में भी तो छोटा आ है ना, ठीक। तो राम का माँ और दा दोनों में जब छोटा आ है तो दोनों हमारे क्या निकलेंगे, अकारांतवाची शब्द निकलेंगे, अकारांत। और दोनों के रूप भी हमारे कैसे चलेंगे, समान चलेंगे। तो यहां बनता है प्रथमा विभक्ति में रामः, तो यहां बनेगा वेदः। और इसमें उसने कुछ नहीं किया है, इसमें केवल साम को जोड़ दिया है, तो क्या हो गया, सामवेदः हो गया ना। तो प्रथमा विभक्ति समझ में आया। अगर देखो रूप अगर नहीं बन रहे हो तो थोड़ा सा आपको रूप को जरूर देखना है, और अगर किसी दूसरी बुक में लिखे हो तो उसको पास में रख लीजिए, तो और ज्यादा आपको हेल्प मिल जाएगी। इधर आप रूप रख लीजिए और इधर आप पढ़ते जाइए, और जैसे ही मैं बताऊं कोई रूप तो आप उसमें तत्काल देख सकते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा बिल्कुल प्रैक्टिकली चलेगा। समझ में आया ना। चले, जैसे राम रामम रामेण रामाय रामात रामस्य रामे हे राम, सामवेदः सामवेदम सामवेदेन सामवेदाय सामवेदात सामवेदस्य और सामवेदे सामवेद, ऐसे हमारे चलेंगे हे सामवेद। तो ये हमारा प्रथमा विभक्ति का एक वचन होगा सामवेद। ठीक, आगे देखेंगे, फिर दिया हुआ है प्रायेण। प्रायेण में जैसे रामेण वैसे ही प्रायेण, तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा है। देखिए लिखा है जैसे रामेण, ये बना हुआ है हमारा प्रायेण। बस इतना याद रखना है। कभी कभी आप लोगों ने देखा होगा कि सर बालकेन भी तो आता है, लेकिन बालकेन में अणा नहीं होता है। बालकेन में ना क्यों आता है, अणा क्यों नहीं आता है, तृतीय विभक्ति एक वचन में।
ठीक, अगर रूप को पढ़ने वाले होगे तो सारी चीजें समझते जाओगे। ठीक, और केवल रट्टा मार पढ़ाई करने वाले केवल भूल जाते हैं। ध्यान रख लें, रट्टा बिल्कुल नहीं मारना है, तुक्का बिल्कुल नहीं पढ़ना है। ठीक, आप दोनों को मैच करके देखें, ये भी तृतीय विभक्ति का एक वचन है, ये भी तृतीय विभक्ति का एक वचन है, ये भी पुल्लिंगवाची है, ये भी पुल्लिंगवाची है। फिर क्यों इसमें अणाकार है, इसमें नकार है, क्यों इसमें अणा हो गया यहां, यहां ना है, ऐसा क्यों? तो आपको मैं बता दूं, एक संस्कृत के आधार पर बताऊं तो एक सूत्र आता है अट कुपवांग नुम मब वायोपी, लेकिन इतना आपको कठिन सूत्र याद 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 नहीं करना, आपके से जरूरत से आपके लिए जरूरत भी नहीं है, क्योंकि संस्कृत में आप लोगों को तो केवल आपके में रूप आना है, तो इतना कठिन पढ़ने की जरूरत नहीं है। एक अट कुपवांग नुम मब्य वायोपी एक सूत्र होता है, वो अट प्रत्याहार के वर्ण व्यवधान में होने पर यह हमारा होता है। लेकिन अब आपको शॉर्टकट तरीका बताऊं तो बस इतना याद रख लेना है कि जैसे संधियां आप लोग पढ़ते हो तो ये धन चिन्ह है, यहां पर ऋषि, षटकोण वाला सा और ऋषि और रा, अगर ये तीन वर्ण आपको यहां पर मिल जाए और उसके बाद यहां पीछे ना मिल जाए, भले ये धन का चिन्ह ना हो लेकिन बाद में ना हो, तो इस ना का क्या हो जाता है, अणा हो जाता है इनको देख करके। ठीक, तो इनमें से ऋषि, षटकोण वाला सा या रा में से यहां पर कौन है, देखो रा पहले है, अणा बाद में है, तो यहां ना था तो ना का अणा होगी। लेकिन इसमें कहीं ना तो ऋषि है, ना षटकोण वाला सा है और ना रा है, इसीलिए यहां ना का अणा नहीं हुआ। ठीक है, ध्यान रख लेना इस बात को। इसमें भी देखो प्रा में रा है, प्रा प्रा प्रा, प्रा में रा है, इसीलिए यहां भी अणाकार हो गया है। चले आगे देखें। देखिए मैं आपको बता दूं, ये साधारण कोई नहीं बताता, क्योंकि उसको तो ये है कि सीधे सीधे जल्दी जल्दी पढ़ाओ। ठीक, हाँ, जो अद्भुत बैच के द्वारा दिया जा रहा है, अद्भुत बैच ने आपसे वादा किया था कि आपको वो चीज मिलेगी जो शायद आप लोगों को कहीं बहुत कम मिले, मिलेगी तो पढ़ाने वाले पढ़ाते भी हैं लेकिन बहुत कम। समझ में आया? चलिए फिर इसके बाद दिया हुआ है ऋग्वेदस्य। तो ऋग्वेदस्य की बात करें तो आप लोगों ने एक देखा होगा राम का रूप, तो राम के रूप में आपने रामस्य पढ़ा षष्ठी विभक्ति एक वचन में, तो वैसे ही आपको पढ़ना है ऋग्वेदस्य। ठीक, ऋग्वेदस्य सामवेद प्रायण ऋग्वेदस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन। गेयात्मकई, गेयात्मक, देखें ये लिखा हुआ है गेय प्लस आत्मक, आत्मकई, गेय आत्मकई। ठीक, फिर इसके बाद मंत्रई, मंत्रई। समझ में आया? हाँ। अब बात करें कि यहां पर देखो बड़ा या है, लेकिन यहां बड़ा या नहीं है, यहां छोटा या है। तो यहां का छोटा आ और यहां का बड़ा आ, दोनों ने लिया सहारा किसका? दीर्घ संधि का। किसका लिया? दीर्घ संधि का सहारा लिया और दीर्घ संधि बना दी। और दीर्घ संधि का सूत्र होता है हमारा कौन सा? अकह सवर्णे दीर्घ, अकह सवर्णे दीर्घ, ये हमारा यहां सूत्र हो जाएगा। तो इससे यहां पर बड़ा आ हो गया, यहां से ये दोनों हट गए, ये यहां से आ हट गया है और यहां से भी आ निकल गया है, तो इसलिए ये भी आधा हो गया है। अब क्या करेंगे, जब ये आधा हो गया तो इसकी मात्रा इसमें लगा देंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। और यहां पर क्या बचा है? आधा ता म, आधा ता म और कई ही, कई ही, ठीक है, समझ में आया? कई विसर्ग लग जाएगा। चलिए विसर्ग लग गया। अब देखो ये विसर्ग लग गया ना, गे आत्म कई, मतलब यहां पता चल गया है कि गे आत्म कई में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है। और अक्सी सवर्णी अच परे हो तो दीर्घ संधि होती है। अब यहां पर देखें मंत्र ही लिखा हुआ है तो यहां विसर्ग संधि है मंत्र ही में, ठीक है ना, यहां विसर्ग संधि हो जाएगी। विसर्ग संधि क्यों? क्योंकि यहां पर देखो मां के ऊपर रा लगा हुआ है, लेकिन यहां नहीं लगा, नहीं लगा ना, तो विसर्ग के स्थान पर क्या होगा? विसर्ग के स्थान पर होगा हमारा सबसे पहले सा। क्या होगा? सा। कौन से सूत्र से होगा? विसर्जनीय शाह, विसर्जनीय विसर्जनीय शाह, विसर्जनीय शाह से हम यहां पर क्या कर देंगे? शाह कर देंगे। और फिर यहां पर दूसरा सूत्र लगेगा हमारा क्या? सस जुसो रु, सस जुसो रु, सस जुसो रु लग जाएगा हमारा सूत्र। तो यहां सा को कर देगा रु, तो यहां कर दिया उसने क्या? गे आत्म कई ही, गे आत्म कई ही रु लग गया ना, गे आत्म कई ही रु। फिर मंत्र ही ज्यों का त्यों हमारा यहां रहेगा, ठीक। अब यहां पर रू में जो हमारा उ लगा हुआ है उसको हम हटाएंगे उपदेशी अजनुनासिक इत, उपदेशी अजनुनासिक इत से उसको हम हटा देंगे तो हमारा केवल बचेगा क्या? गे आत्म कई, गे आत्मकई ही र, र बचा और मंत्र ही आ गया, मंत्र ही आ गया। बोलो हाँ, बोलो हाँ, ठीक। तो यहां हो गया। अब इस रा को क्या करना है, ये रा है पीछे स्वर होता तो ये पूरा हो जाता, लेकिन अब हम क्या करेंगे, इस रा को जल तुम्बिका न्यायन रेफस्य ऊर्ध्व गमनम, तो इसको माँ के ऊपर ले जाएंगे और यहां से हट जाएगा। ठीक, तो माँ हमारा यहाँ आ जाएगा, रा यहाँ आ जाएगा, आधा ना और त्रा आ जाएगा। ठीक, और ये बन जाएगा हमारा मंत्रई। मंत्र बन गया ना। तो गे आत्मकैर मंत्रई, गे आत्मकैर मंत्रई बन गया कि नहीं बन गया? तो यहां पर हमारी कौन सी संधि है? दीर्घ संधि और विसर्ग संधि है इस शब्द में। और भी अभी इसमें है, देखिए मैं निकालूंगा तो बहुत सारे प्रश्न निकलेंगे। वो पूछेगा गे आत्मकई मंत्रई में कौन सी संधि है, तो विसर्ग संधि भी है और दीर्घ संधि भी है। और वो पूछेगा गे आत्मकई मंत्रई में कौन सी विभक्ति है, तो आप बता देना कि तृतीया विभक्ति का बहुवचनांत पद है। तृतीया विभक्ति का बहुवचनांत पद है, बहुवचन है। जैसे रामई ही वैसे लिखा हुआ है गे आत्मकई मंत्रई ही। ठीक, यहां तक भी तृतीया है और यहां अलग इसमें तृतीया है। गे आत्मकई ही में भी तृतीया विभक्ति, मंत्रई ही में भी तृतीया विभक्ति का बहुवचन है। ठीक, आगे चले संकलितः। संकलितः साधारण हमारा संकलित है और तत्र अव्यय है। तत्र हमारा क्या है? अव्यय है। और तत्र माने होता है वहां, तत्र का मतलब वहां। अब यज्ञ, यज्ञ लगा हुआ है तो यज्ञ, यज्ञ में हमारी सप्तमी विभक्ति है। कौन सी है? सप्तमी विभक्ति का एक वचन, सप्तमी का एक वचन, ध्यान रख लेना, सप्तमी विभक्ति का एक वचन कैसे होगा? जैसे यज्ञः यज्ञम यज्ञेन यज्ञाय यज्ञात यज्ञस्य यज्ञे रामः रामम रामेण रामाय रामात रामस्य रामे, वैसे ही होगा हमारा यज्ञ। होगा कि नहीं होगा यज्ञ? तो यज्ञ जब हमारा यहां बन जाएगा तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन इसमें कहलाएगा, ध्यान रख लेना। ठीक, यज्ञ में अर्थ क्या निकलेगा? यज्ञ में, क्योंकि कारक चिन्ह क्या होता है सप्तमी का? मैं और पर, मैं और पर। कारक चिन्ह जरूर आप लोग याद रखना कि प्रथमा में जैसे हमारा होता है कर्ता ने, कर्म को करण से के द्वारा, करण से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से अलग होना, अलग होना, दूर होने की बात की जाए, यहाँ अपादान, फिर संबंध का के की सम, फिर इसके बाद आ जाएगा अधिकरण में पर और हे भो अरे, ये हमारे क्या है? हे भो अरे, ये हमारे सब, ये नीचे के संबोधन है। ये सप्तमी, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी। अष्टमी नहीं होगा, संबोधन होगा, संबोधन, ठीक है। तो ये कारक चिन्ह याद रखना, तो अर्थ निकालने में आपको बहुत आराम से लगेगा, ठीक है ना, बहुत आप धीरे से आराम से अर्थ निकाल सकते हैं। फिर इसके बाद देखिए समाहूता नाम, समाहूता नाम में लगी हुई है हमारी षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत पद। समाहूता नाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत पद है। देवानाम क्या लगा है? देवानाम, देवानाम में भी षष्ठी विभक्ति का, जैसे रामाणाम, यज्ञानाम, ठीक, वैसे ही देवानाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचन पद लगा हुआ है। प्रसादनम, प्रसादनम में द्वितीय विभक्ति का एक वचन। लक्ष्यम अस्ति, लक्ष्यम अलग हो जाएगा, अस्ति अलग हो जाएगा, ठीक। तो लक्ष्यम अस्ति द्वितीय विभक्ति इसमें भी है। प्रसादनम में द्वितीय विभक्ति चा माने और, गानेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ। द्वितीय विभक्ति में कारक चिन्ह होगा हमारा को, और तृतीय विभक्ति में कारक चिन्ह होगा से या के द्वारा। गानेन, गाने से या गाने के द्वारा भवति, गानेन में तृतीय विभक्ति, भवति है हमारा लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। भवति, भवतः, भवन्ति, भवति, भवतः, भवन्ति, ये हमारा रूप रहेगा, ठीक। फिर इसके बाद ये हमारी इसमें धातु की बात करें तो भू धातु है, भू से बनता है भव, और भूसत्तायाम धातु है हमारी, क्या है? भूसत्तायाम, सत्तायाम, भूसत्तायाम धातु है, और यहां हमारा बन जाएगा क्या? भूसत्ता। भूसत्तायाम धातु कहलाती है। भू से भव बनता है, भव से रूप चलते हैं, भवति भवतः भवंती, ठीक। लेकिन ये परोक्ष लिट आदि में इनका भू से भव नहीं बनता है, सीधे बभू बनता है, धातु का द्वित्व हो जाता है। आगे देखें, इसके बाद दिया हुआ है अतएव, अतएव सामवेदस्य, सामवेदस्य, इसमें भी हमारी कौन सी विभक्ति लग गई है? षष्ठी विभक्ति का एक वचन। गायकाह में प्रथमा का बहुवचन पद, जैसे रामाह वैसे ही गायकाह, प्रथमा का क्या हो जाएगा इसमें? बहुवचनांत पद लग गया है। उद्गाताराह, उद्गाताराह, तो यहां पर भी हमारा क्या है?
प्रथमा का बहुवचनांत पद है। पितराह वैसे उद्गाताराह। ठीक ठीक, आगे देखें कथयन्ति, कथयति कथयतः कथयन्ति, ये बना है ना, कथयति कथयतः कथयन्ति, तो ये कथ धातु है, बहुवचनांत पद है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है, बहु सॉरी बहुवचन का रूप है कथयन्ति। भारतीय संगीतम, भारतीय संगीत को, भारतीय संगीत को जब प्रारंभ किया गया तो यहाँ भारतीय संगीत को द्वितीय विभक्ति हो गई है। भारतीय संगीत जो हमारा आया हुआ है वो सब कहाँ से आया हुआ है? सामवेद से। सामवेद से ही ये कहा गया है कि गीतम वाद्यम तथा नृत्यम त्रयम संगीतम उच्यते। ठीक, गीत, वाद्य और नृत्य तीनों मिलकर के हमारी संगीत की भूमिका निभाते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? संगीत कहते हैं। जो हम लोग गुनगुनाते हैं, संगीत इतना रसमय है कि ये हमारे माइंड को बहुत प्रिय होता है। संगीत हमारे जीवन का बहुत बड़ा अंग है, बहुत अच्छा पार्ट है। व्यक्ति को हमेशा अपने मन को प्रसन्न करने के लिए संगीत को सुनना चाहिए। लेकिन संगीत कैसा होना चाहिए? आज का संगीत नहीं होना चाहिए। संगीत होना चाहिए कैसा? जिसमें कुछ ऐसा हो जो वास्तविकता में अपने आप को पवित्र करे, वातावरण को पवित्र करे और मन को प्रसन्न करने वाला संगीत होना चाहिए। ये नहीं कि आजकल के गाने सुन रहे हो, मुझे यहाँ से गाना नहीं कहना है, ना ही बताना है। आप गाने समझ रहे होगे कि आजकल के गाने कैसे हैं। ऐसे गानों से थोड़ा सा दूर रहना है, संगीत को सुनना है जो हमारा लयबद्ध हो, जो हमारी तालों से बंधा हुआ हो, जो हमारी ए, हर प्रकार की रागों से बंधा हुआ हो, ऐसे संगीत को हमें सुनना चाहिए। लेकिन आजकल के गानों का कोई राग नहीं है, उठाया और लो गाना शुरुआत हो गया। ठीक, चलते फिरते उठते बैठते खाने पीने का भी गाना बन जाता है। ठीक है, चलें आगे। इसके बाद दिया हुआ है भारतीय संगीतम सामवेदादेव प्रारब्धते। भारतीय संगीत सामवेद के द्वारा प्रारब्ध माने प्रारब्धते माने प्रारंभ की गई। सामवेद प्रारब्धते, फिर इसके बाद लगा हुआ है देखो सामवेदे। सामवेदे में सप्तमी विभक्ति का क्या लगा हुआ है? एक वचन लगा हुआ है। सामवेदे में सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। कैसे? रामे वैसे सामवेदे। फिर यहां देखिए लिखा हुआ है 1875 मंत्राह। मंत्राह में प्रथमा का बहुवचन लगा है, इसको आप संस्कृत में भी बोल सकते हो अष्टादश पंच सप्तति, ठीक है ना, 1875 अष्टादश पंच सप्तशती मंत्राह, सप्तति सप्तति मंत्राह संति, और संति जो रूप बना हुआ है ये बहुवचनांत रूप है। अस्ति स्तः संति, अस्ति स्तः संति, ध्यान रख लेना। फिर यहां मंत्रा में भी प्रथमा, जैसे रामाह वैसे मंत्राह, तो प्रथमा का बहुवचनांत हो जाएगा। फिर इसके बाद देखें सामवेदश्च, सामवेदश्च लिखा हुआ है तो यहां सामवेदाह हो जाएगा।
साम वेदा, तो प्रथमा की विभक्ति भी हो गई, प्रथमा का एक वचन, और चा हो जाएगा तो संधि विच्छेद हो गया हमारा। तो यहाँ पर विभक्ति हमारी कौन सी हो जाएगी, वो ए, संधि कौन सी हो जाएगी हमारी, विसर्ग संधि। विसर्ग संधि में फिर वही हमारी प्रक्रिया रहेगी कि हम सबसे पहले यहाँ पर लाएंगे सा, विसर्जनीय से सह से हम लाएंगे यहाँ सा। अब यहाँ पर रू नहीं बनेगा, यहाँ लगेगी हमारी कौन सी, व्यंजन संधि के अंतर्गत एक हमारी संधि आती है इश्चुत संधि। तो इश्चुत संधि का सूत्र रहेगा स्तोह इश्चुना इश्चु, स्तोह इश्चुना इश्चु, स्तोह इश्चुना इश्चु हमारा जो सूत्र रहेगा, ये सूत्र हमारा यहाँ पर इस सा के स्थान पर देखो ये सा है, इस सा के स्थान पर ये सा कर देगा, तो यहाँ हो जाएगा हमारा ये सा। अब इनको जब मिलाएंगे तो ये हमारा बनेगा क्या, शाम वेदश्च, शाम वेदश्च, ऐसे हो जाएगा। लेकिन अगर आपको ऐसे नहीं देखना है, जैसे इसमें लिखा है तो आप इसके आधार पर लिखेंगे तो ये ऐसे पहुंच जाएगा, शाम वेदश्च हो गया कि नहीं हो गया, शाम वेदश्च। अब यहां पर विसर्ग संधि भी आप मान सकते हैं, और मान क्या सकते हैं वो है ही, विसर्ग संधि भी है, और प्रथमा का एक वचन रूप सामवेदः भी बन जाएगा। फिर लिखा हुआ है पूर्वार्चिक और उत्तरार्चिक, दो भाग हैं इसमें, पूर्वार्चिक और उत्तरार्चिक। ठीक, पूर्व प्लस आर्चिक बराबर पूर्वार्चिक, यहां दीर्घ संधि, उत्तर प्लस आर्चिक बराबर उत्तरार्चिक, यहां भी दीर्घ संधि। भागयोः में षष्ठी और सप्तमी का द्विवचनांत पद लगा हुआ है। ठीक, इसलिए क्योंकि दो हैं, पूर्व और उत्तर दोनों भाग हैं, तो ये दोनों भागों के दो भागों का वर्णन करने के लिए द्विवचन लगाना पड़ेगा, तो दोनों भागों में। ठीक, तो ये भागयोः, जैसे रामयोः रामयोः, षष्ठी सप्तमी रामयोः रामयोः, मित्रोः मित्रोः बनता है ना, पित्रोः पित्रोः, मातृयोः मात्रोः बनता है ना, बनता है। और वहां अगर बात करें तो कव्योः कव्योः, हरियोः हरियोः, कोई भी भानवो भानवो, तो ये हमारे जितने भी रूप लगाओगे सब यहाँ कम से कम यही बनेगा हमारा द्विवचन में। विभक्ता विभक्त किया गया है, भाग टुकड़ों में विभक्त किया गया है। अब यहां पर आप देख लेंगे कि वो यहां क्या कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि सामवेद प्रायः ऋग्वेद से लिया गया है। सामवेद ऋग्वेद का ही एक प्रायः क्या है, अंग है। और गे आत्मकई मंत्र ही संकलिता, सामवेद के कुछ मंत्र जैसे ऋग्वेद में भी कुछ गाने योग्य मंत्र हैं। वो ये कहना चाहते हैं कि ऋग्वेद में भी कुछ गायन के मंत्र हैं, जैसे प्रार्थना वगैरह हो गई, किसी देवताओं का आह्वान करना है तो मंत्रों को हम क्या कर सकते हैं, गा करके पढ़ सकते हैं। अधिकतर आपने देखा होगा कि कोई श्लोक आता है, कोई दोहा जैसा आता है, तो मैं आपको गा करके पढ़ाता हूँ। ठीक, तो उन्होंने कहा है कि ऋग्वेद में भी कुछ गेयात्मक ही मंत्र ही संकलिता, ऋग्वेद में भी कुछ ऐसे मंत्र हैं जिन्हें हम गा करके पढ़ते हैं। ठीक, फिर उन्होंने कहा तत्र यज्ञ, और यज्ञ में समाहूतानाम देवतानाम प्रसादनम लक्ष्यम अस्ति। जो यज्ञ में क्या किए जाते हैं, यज्ञ के समाहूत में देवताओं को प्रसादनम को क्या कर दिया जाता है, देवताओं को प्रसन्न करने के लिए उनको बोला जाता है। प्रसादनम च गानेन भवति, उनको प्रसन्न करने के लिए, उनके उनको उनकी आराधना करने के लिए उन मंत्रों को क्या किया जाता है, गानेन भवति, गाने के द्वारा, मंत्रों के द्वारा, प्रार्थना के द्वारा उनको प्रसन्न किया जाता है। अतएव सामवेदस्य गायकः उद्गाराः कथ्यन्ते, इसीलिए सामवेद को गाय गायन का या संगीत का उत्पन्न करने वाला वेद भी कहा जाता है, उद्गाता भी कहा जाता है। सामवेद को ही संगीत का जन्मदाता माना जाता है कि संगीत कहां से आई, तो सामवेद से आई हुई है। फिर भारतीय संगीतम सामवेदा आदा प्रारंभ, भारतीय संगीत जितनी भी है सब सामवेद के द्वारा प्रारंभ हुई है। सामवेदी सामवेद में अष्टादश पंचसप्तति मंत्राः सन्ति, 1875 मंत्र हैं। सामवेद और सामवेद में पूर्वार्चिक उत्तरार्चिक दो भाग भी विभक्त हैं, सामवेद में दो भाग भी विभक्त हैं। ठीक, ये तो मोटा मोटा मैंने अर्थ बताया है, अभी बहुत कुछ आप देखेंगे आगे, ठीक है ना। चलिए, आपके दिमाग में एक कहानी टाइप की बैठ गई होगी, जैसे मैंने एक एक शब्द पर चर्चा की और फिर उसका आपको अर्थ बताया। तो इससे क्या होता है कि जब हम पढ़ते हैं तो इसकी सारी जितनी भी कमियां होती हैं वो समझ में आ जाती हैं कि आखिर इसका अर्थ आया कहां से, कैसे इसके अर्थ को यहां पर बनाया गया है, कारक चिन्हों के आधार पर कैसे इसमें अर्थ निकाला गया है, ये सारी चीजें आ जाती हैं। फिर इसका अर्थ देख लें थोड़ा सा, आप देखें सामवेद में प्रायः ऋग्वेद के गाने योग्य मंत्र संकलित हैं, ठीक है ना। ऋग्वेद से उठा करके कुछ सामवेद में यहाँ मंत्र रखे गए हैं जो गाने योग्य हैं। उस यज्ञ में आवाहित बुलाए गए देवताओं को प्रसन्न करना इन मंत्रों का क्या होता है, लक्ष्य होता है कि देवताओं को प्रसन्न कैसे किया जाए। गायन के द्वारा ही प्रसन्न करना संभव होता है, मतलब कि देवताओं को प्रसन्न करने का एक तरीका ही है जिसे हम गायन का मंत्र कहते हैं। अब यहां पर एक चीज और मिल गई है, अभी तक हो सकता है हम लोग नहीं जानते थे कि जब भी हम किसी देवालय में जाते हैं, किसी मंदिर में जाते हैं, किसी देवता से आराधना करते हैं, चलिए कहीं भी नहीं जाते हैं तो घर में भी हम स्मरण करते हैं, या हम कहीं मंदिर में बैठ के नहीं पूजा करते हैं तो अपने आप से हम पूजा करते हैं कि हे प्रभु ऐसा करना। तो यहाँ पर वेद से ये पता चल गया है कि देवता कभी भी प्रेयर करने से प्रसन्न नहीं, उसको हमेशा गा करके ही जल्दी प्रसन्न किया जाता है, ठीक है ना, गा करके ही प्रसन्न किया जाता है। आपको फॉर एग्जाम्पल देता हूं, आप समझ लेना, उसको उससे जोड़ करके देखना, उससे उसको जोड़ करके देखना जो मैं एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं। क्या है एग्जाम्पल, ये है कि जब आप छोटे बच्चे और देखना, अभी तो आप तो बड़े हो गए हो, नाइन्थ क्लास में आ गए हो, लेकिन छोटा बच्चा हो जब कक्षा पांचवी चौथी में या अपना या बिल्कुल भी छोटा हो, जब वो रोता है तो उसके माता पिता जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। रोता है ना तो रोने में एक लय है, रोने में एक ऐसा लगता है जैसे गा रहा हो, ठीक है ना। तो माता पिता प्रसन्न होते हैं और इसीलिए देवता भी हमारे माता पिता हैं और उनको प्रसन्न करने के लिए मंत्रों को हमेशा गा करके पढ़ना चाहिए। इसीलिए कोई भी मंत्र हो, चाहे आप कोई भी पढ़ें, ठीक, हमेशा हमें क्या है उसको लय युक्त और शुद्ध स्पष्ट करके पढ़ना चाहिए, जिससे हमारे देवतागण जल्दी प्रसन्न होते हैं। ईश्वर की प्रार्थना हमेशा मन के साथ, गायन के साथ, लय गीत संगीत के साथ हमें करनी चाहिए, जिससे हमारे देवतागण जल्दी प्रसन्न होते हैं और हमारा उसका परिणाम भी हमें अच्छा मिलता है। तो यहां से ये ये सीख मिल गई ना हम लोगों को। अब आगे देखते हैं, आगे उन्होंने क्या, अतएव सामवेद के मंत्र गाने वालों को वेद पाठी कहा जाता है, ठीक है ना। जो हमारे सामवेद के मंत्र हैं तो उसको हम सामवेद को क्या है, क्या कहते हैं, उद्गाता कहते हैं। उसके उसको पढ़ने वालों को हम वेद पाठी ब्राह्मण कहते हैं या उनको उद्गाता कहते हैं। भारतीय संगीत सामवेद से ही उत्पन्न है। हमारी जो भारतीय संगीत आया है, भारतीय भारत में जो हमारे आजकल संगीत चल रहा है, चाहे कोई भी हो, ठीक, चाहे वो इंडियन आइडल हो और चाहे वो हमारा ए, कोई भी शो हो जिसमें हम लोग DID little master हो, तो संगीत के एक से एक हमारे ए, महान संगीतज्ञ भी हुए हैं, अमीर खुसरो जैसे हुए हैं, बैजू बावरा जैसे हुए हैं। तो ये कहाँ से हैं? ये कहीं ना लता मंगेशकर जी जैसी हुई हैं। तो ये हमारी क्या है, ये संगीत की बहुत अच्छे कलाकार रहे हैं, जिनको जिनकी कमी हमें लगता है कि भारत में बहुत कम लोग हैं जो पूरी कर सकते हैं। और हो सकता है कि कोई ऐसी महान विभूति, क्योंकि एक जाता है तो दूसरा निश्चित ही भगवान उसको दोबारा किसी न किसी रूप में भेजता है। तो लता मंगेशकर जी जैसे संगीत संगीतज्ञ का आना, कोकिला जो थी हमारी स्वर कोकिला के नाम से जानी जाती थी, तो आ जाएं, जल्दी ही आ जाएं, कोई ना कोई उनके रूप में आए और संगीत का जो हमारा भार है जो लेकर के कोई ना कोई भार साथ रहे। बहुत सारे हमारे ऐसे भजन संगीतज्ञ भी हुए हैं जो संगीत को साधे हुए और संगीत के के आज स्तंभ को पकड़े हुए हैं। नहीं तो आजकल तो क्या है, संगीत ऐसा उटपटांग बना रहे हैं लोग, लेकिन कई ऐसी महान विभूतियां हैं जो संगीत को आज भी पकड़े हुए हैं। शास्त्रीय संगीत जिसे हम बोलते हैं, ठीक, हर चीज का ज्ञान होकर के संगीत की ओर जाना। फिर इसके बाद भारतीय संगीत आज हमारा जो है वो सामवेद पर ही टिका हुआ है, उत्पन्न हुआ है, उत्पन्न हुए। सामवेद में 1875 मंत्र हैं। सामवेद में कितने मंत्र हैं? 1875 मंत्र हैं। और सामवेद पूर्व आर्थिक तथा उत्तरार्थिक उत्तरार्चिक दो भागों में विभक्त है। पूर्वार्चिक और उत्तरार्चिक दो भागों में हमारा क्या है, विभक्त है सामवेद। और इसी के आधार पर हमारे सामवेद को क्या है, बांटा गया है, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखेंगे आप। आगे देखें, आगे देख लेंगे।
चलें देखें, ये हमारा दूसरे नंबर का पैराग्राफ रहेगा। अब इसको देखते हैं हम लोग, ठीक है ना। दूसरे नंबर के पैराग्राफ में अब हमारा होगा अथर्ववेद। सामवेद पर चर्चा अच्छे से हुई ना, कोई दिक्कत हो तो बताना जरूर। सामवेद में कितने मंत्र हैं हमारे, अभी बताया ना, कितने हैं, 1875, अर्थात हम संस्कृत में बोल सकते हैं अष्टादश पंचसप्तति मंत्राः सन्ति। ठीक, चले अब इसके बाद हम चलेंगे अथर्ववेद पर। उस पर जैसे मैंने ऋग्वेद में बतलाए हैं वैसे हमारे प्रश्न बनेंगे, और यजुर्वेद में जो बनेंगे, जो इसके बाद सामवेद में हमारे प्रश्न बनेंगे, अब इसके बाद अथर्ववेद में भी वैसे ही प्रश्न बनेंगे। देखें लिखा हुआ है अथर्ववेदः। पूछोगे कि अथर्व वेदो लिखा है, वेदः क्यों पढ़ रहे हैं, तो आपको मैं बता दूं कि यहां विसर्ग ही था, लेकिन विसर्ग के बाद अगर अंतस्थ व्यंजन आता है, वो अंतस्थ व्यंजन यारा लावा होता है, तो ला आ गया है, इसीलिए विसर्ग के स्थान पर यहां ओ हो गया है। और कौन सी संधि, विसर्ग संधि के अंतर्गत आने वाली उत्त संधि, तो उत्त संधि हो गई, इसलिए हो गया है अथर्व वेदो। जैसे मैंने बताया था चत्वारः वेदा के स्थान पर चत्वारो वेदाः हो गया। ठीक, चले अथर्व वेदाः लौकिकम, अथर्व वेदो लौकिकम वैज्ञानिकम च विषयम विशेषेण धत्ते अयम विंशति कांडेषु विभक्ता प्रतिकांडम च सूक्तानि वर्तन्ते। सूक्तेषु च ऋग्वेद ऋग्वेदवत मंत्राः सन्ति। संपूर्णे अथर्ववेदे सप्त सप्तत्रिंशत् सूक्तानि पंच पंचसहस्र नवशतम सप्त अशीति मंत्राश्च विद्यन्ते। अत्र द्वादशे कांडे भूमि सूक्तं वर्तते, यत्र मातृभूमि स्तुतिः विस्तरेण कृता। ठीक है, तो ये तो केवल पढ़ा है अभी। फिर इसके बाद अब देखेंगे इसमें व्याकरणात्मक टिप्पणी, और उसके बाद व्याकरणात्मक टिप्पणी के बाद हम देखेंगे इसमें क्या जो हमारी अर्थ होगा, जो हमारी विभक्तियां होंगी, उन पर चर्चा करेंगे। देखें अथर्ववेदा में यहाँ पर विसर्ग है तो प्रथमा का एक वचन हो जाएगा, लौकिकम में द्वितीय विभक्ति का एक वचन, जैसे रामः राम, रामः रामम, वैसे लौकिकः लौकिकम तो द्वितीय विभक्ति, वैज्ञानिकम में भी द्वितीय विभक्ति का एक वचन, चा माने और, विषयम एक वचन, विशेषण तृतीय विभक्ति, विशेषण तृतीय विभक्ति का एक वचन, धत्ते धा धातु है, ठीक है ना। और अयम विंशति कांडेषु मतलब 20 कांडों में, अब यहां सप्तमी का बहुवचन लगा हुआ है, 20 कांडों में, ठीक, तो सप्तमी का बहुवचन है, जैसे रामेशु वैसे ही कांडेशु, तो यहां पर भी हमारा क्या हो गया, कांडेशु। विभक्ता विभक्त, प्रतिकांडम च सूक्तानि वर्तन्ते, प्रतिकांड 20 कांड है, 20 कांडों के प्रत्येक कांड में क्या है, और प्रत्येक कांड और सूक्तम वर्तते, सूक्तानि, सूक्तानि जो लगा हुआ है हमारा, प्रत्येक कांड को क्या है, सूक्तों में विभक्त किया है, सूक्त दिए गए हैं, सूक्तानि, सूक्तम सूक्ते सूक्तानि, तो बहुवचनांत पद है प्रथमा का। फिर सूक्तेषु, सूक्ता, सूक्तेषु क्या ले, सूक्तेषु हमारा सप्तमी का बहुवचन पद है, रामेशु सूक्तेषु। तो प्रत्येक जो हमारे सूक्तों में और ऋग्वेदवत मंत्राः सन्ति, ऋग्वेद के समान सूक्तों में मंत्र दिए गए हैं। मंत्राह में प्रथमा, और जो बत लगा है देखिए यहां पर ऋग्वेद वत, तो इसमें मतुप प्रत्यय है। क्या है इसमें, मतुप प्रत्यय है, तो मतुप प्रत्यय है ऋग्वेद वत, मत का वत, वत का वान होता है, तो वहां पर हमारा क्या बनता है, धनवान भी बनता है और ऋग्वेदवत भी बनता है। ठीक, फिर मंत्राह में प्रथमा का बहुवचन संति अस्ति स्तः संति, तो बहुवचनांत पद है। संपूर्णे अथर्व वेदे, संपूर्णे माने संपूर्ण अथर्व वेद में सप्तमी का एक वचन, में का अर्थ निकल रहा है ना, तो संपूर्ण अथर्व वेद में कितने, 730 सूक्तानि, सूक्त कितने हैं इसमें, सूक्तियां कितनी हैं इसमें, 730 सूक्त हैं। 5987 अर्थात पंच सहस्त्र नौ शतम और सप्त सप्ताशीति मंत्राश्च मंत्र हैं। तो मंत्राश्च में यहाँ प्रथमा का बहुवचन भी है और विसर्ग संधि भी है। मंत्राश्च, त्राश्च, मंत्राश्च, ठीक, मंत्रः धन च, तो ये हुआ प्रथमा का बहुवचन पद और विसर्ग लग गया है तो विसर्ग संधि। विद्यन्ते विद्यते विद्येते विद्यन्ते, तो ये प्रथमा का बहुवचन लगा हुआ है। ठीक, आगे देखें अत्र, अत्र माने यहां द्वादशी, द्वादशी, ठीक, बारह कांडे, बारह कांड में, बारहवें कांड में, बारहवें, तो सप्तमी का एक वचन लगा तो बारहवें कांडे माने कांड में भूमि सूक्तम वर्तते, बारहवें कांड में भूमि सूक्त का वर्णन किया गया है, भूमि सूक्त है। यत्र माने यहां क्या है, मातृभूमि स्तुतिर विस्तारेण कृता, यहां पर मातृभूमि के विस्तार, मातृभूमि के लिए क्या किया गया है, मातृभूमि पर स्तुति की गई है, मातृभूमि पर स्तुति की गई है, मातृभूमि के लिए स्तुति की गई है, मतलब पृथ्वी से संबंधित स्तुति विस्तार पूर्वक की गई है। स्तुति ही में यहाँ विस्तार की संधि हो जाएगी, स्तुति ही, प्लस विस्तरेण, विस्तरेण, स्तुति ही प्लस विस्तरेण। तो यहां विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाएगा? रा हो जाएगा, ठीक है ना। यहां रा हो गया ना विसर्ग के स्थान पर, तो यहां हमारा रा चला जाएगा कहां पर? इसके ऊपर, वा के ऊपर हमारा रा चला जाएगा। पहले सा होगा, सा से रू होगा, रू से रा बचेगा और स्तुतिर विस्तरेण। ठीक, आगे देखें, देखिए कोई भी अगर कोई भी शब्द रूप हो चाहे संधि हो, इसको अगर अच्छे से सीखना है तो इनके नियमों को पालन करना होगा। मैंने आपको कई बार मैं बीच में बता भी देता हूं कि रूप कैसे याद करना है। आप थोड़ा सा तरी, अपने तरीके से थोड़ा सा अभ्यास जरूर करते रहेंगे। कैसे करना है अभ्यास, बात करें चाहे राम के रूपों की, चाहे हरि के रूपों की, चाहे भानु रूपों की, चाहे कवि के रूपों की, चाहे ऋकारांत पितृ या मातृ के रूपों की, ठीक, और चाहे हमें ईकारांत जननी के रूपों की, तो हमें रूप याद करने पड़ेंगे। एक बार आप, मैं बता रहा हूं कि कैसे आपको देखना है। पहले प्रथमा प्रथमा को पकड़ो, फिर द्वितीया को पकड़ो, फिर बहुवचन को पकड़ो, ऐसे आपको सीखना है। जैसे आकारांत राम की बात करें तो राम रामम रामेण रामाय रामाते रामस्य रामे ही राम। अब यहीं पर जैसे स्त्रीवाची रमा की बात करें हम, तो रमा रमाम रमया रमायै रमायाह रमायाह रमायाम हे रमे। इकारांत पुल्लिंगवाची हरि के रूप की बात करें, हरि ही हरिम हरिणा हरये, हरे हे हरे हे हरऊ हरे। कवि की बात करें, कवि ही कविम कविना कवये, कवे हे कवे हे कवऊ कवे। ऋकारांत पितृ के, पिता के रूपों की बात करें तो पिता पितरम पित्रा पित्रे, पितुः पितुः पितरी हे पिता। जननी की बात करें, जननी जननीम जनन्या जनन्यै, जननी जननीम जनन्या जनन्यै, जनन्याः जनन्याः जनन्याम हे जननी। नदी नदीम नद्या नद्यै, नद्याः नद्याः नद्याम हे नदी। ऐसे आप सीख सकते हैं। तो आप अभ्यास करते रहिएगा, मैं तो केवल आपको बता रहा हूं कि आपको कैसे याद करना है। ऐसे आप याद करते रहें, जहां पर कोई समस्या जाए तो वहां जरूर बताना है, ठीक, क्योंकि इससे ज्यादा आपको मैं यहां पर अगर जैसे मैंने द्वादशी लिखा है तो अब मैं पूरे रूप तो यहां लिख नहीं सकता हूं, मैं तो यही बताऊंगा ना कि इसमें क्या है, सप्तमी का एक वचन है। जैसे यहाँ कांडे लिखा हुआ है तो मैं ये बता दूंगा कि यहाँ सप्तमी का एक वचन है, और ज्यादा से होगा तो ये बता दूंगा कि कांडे कांडयो कांडेसु, बस इतना बता दूंगा। पूरे पूरे बताऊंगा तो कितने रूप हो जाएंगे, पाठ तो हो ही नहीं पाएगा, ठीक। ऐसी सारी चीजों को और समस्याओं को थोड़ा देखते हुए, ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ते हैं, ठीक। इसका अर्थ जो होगा, इसका अर्थ हम देख लेते हैं, ठीक। अर्थ को देखें, अथर्ववेद लौकिक और वैज्ञानिक, अथर्ववेद लौकिक और वैज्ञानिक विषय को, लौकिक और वैज्ञानिक विषय को विशेष रूप में धारण करता है। अथर्ववेद जो है वो लौकिक और वैज्ञानिक विषय को, अच्छा लौकिक और वैज्ञानिक समझ रहे हैं क्या होता है, समझ रहे हैं? लौकिक का मतलब होता है जो वर्तमान हमारा चल रहा है, वर्तमान में जो हम लोक के आधार पर चलते हैं, समाज के आधार पर चलते हैं, अथर्ववेद में वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। चाहे देखिए कई लोग ऐसा है झाड़ फूंक मानते हैं, कई लोग ऐसे जाते हैं जादू टोना मानते हैं, कई लोग ऐसे जाते हैं तंत्र को मानते हैं, कई लोग ऐसे जानते हैं जो कर्मकांड को मानते हैं। तो ये लौकिक व्यवहार है। और वैज्ञानिक, विज्ञान ना तो तंत्र को मानता है, ना मंत्र को मानता है, ना किसी चीज को मानता है, नहीं मानता ना। इस बात को स्वीकारो, आप मानते हो इस बात को कि नहीं? विज्ञान आज भी नहीं मानता है कि भगवान है, लेकिन हम मानते हैं कि भगवान है, ठीक। तो उन्होंने ये कहा है वैज्ञानिक ढंग और लौकिक ढंग, दोनों ढंगों को ये आधार मानता है, दोनों तरीके से ये बताता है। विज्ञान अगर चाहता है कि ऐसा होना चाहिए तो हाँ, वैसा भी वेद में लिखा हुआ है, और अगर हम चाहते हैं कि लौकिक व्यवहार से ये होना चाहिए तो दोनों प्रकार के सॉल्यूशन हमारे अथर्ववेद में मिलेंगे, ठीक। तो उन्होंने इसीलिए कहा है कि अथर्ववेद लौकिक और वैज्ञानिक विषय को विशेष रूप से धारण करता है। फिर इसके बाद उन्होंने कहा है कि यह 20 कांडों में विभक्त है। इसमें कितने कांड किए गए हैं? इसमें 20 कांड हैं, 20 भागों में इसको बांटा गया है और प्रत्येक कांड में सूक्तियां हैं। प्रत्येक कांड में कुछ ना कुछ सूक्तियां रखी गई हैं। सूक्तियों में ऋग्वेद के समान मंत्र हैं, सूक्तियों में ऋग्वेद के समान मंत्र हैं। संपूर्ण अथर्ववेद में 730 सूक्तियां हैं। पूरे अथर्ववेद की बात करें तो 730 सूक्तियां हैं। जैसे ऋग्वेद में कितनी सूक्तियां थी? 1028। तो और इसमें मंत्रों की बात करें तो 5987 मंत्र हैं और वहां पर कितने थे? 10,552 मंत्र थे। किसमें? ऋग्वेद में, ठीक। और यजुर्वेद में 1875 मंत्र थे, 1975, ठीक। और यहां पर सामवेद में 1875 थे मंत्र थे। बारहवें कांड में भूमि सूक्त है। बारहवें कांड, जो बारहवां कांड है, टोटल 20 कांड है, उसके बारहवें कांड में भूमि सूक्त है, जिसमें मातृभूमि की विस्तार से प्रार्थना की गई है। मातृभूमि की क्या की गई है? विस्तार पूर्वक प्रार्थना की गई है। मातृभूमि का अर्थ क्या है, मातृभूमि है क्या, मातृभूमि को प्रसन्न कैसे करना है, मातृभूमि हमारी क्या क्या हमको देती है, मातृभूमि से क्या क्या हमें मिलता है, ये सारी प्रार्थना विस्तार पूर्वक की गई है और मातृभूमि को प्रसन्न किया गया है। मातृभूमि आज भी हम सबका क्या है, भार लेकर के चलती है। हम सब अच्छा कार्य करें या बुरा कार्य करें, मातृभूमि पर ही कर रहे हैं। ये मातृभूमि है हमारी, जननी जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी, जो जन्मभूमि है ये हमारी पृथ्वी है।
यहां पर हमने जन्म लिया है। अब ये नहीं है कि नहीं मैंने तो गांव में जन्म लिया है, मैंने तो शहर में जन्म लिया है तो वो हमारी मातृभूमि होगी ना। मातृभूमि का मतलब हमारी पृथ्वी, यही जहां पर जाएं हम वहां पर मातृभूमि का सम्मान करें, यही हमारी मातृभूमि भारत भूमि है और इसका सम्मान हमारे लिए सर्वोपरि है। इसके बाद फिर हम कहीं की बात करें, पहले लिए हमारी मातृभूमि का हमारे लिए सर्वोपरि है। ठीक है, तो यहां पर आपको समझ में आया साम, ऋग्वेद, अथर्व, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ठीक, और अथर्ववेद की बात करें तो इसमें जादू टोना, तंत्र मंत्र, भूत पिशाच, डाकनी साकनी, किन्नर किन्नर, वेताल, वेश्चे, जितने भी हमारे एकोन पंचाशत उनचास प्रकार की जो हमारी हवाएं हैं, वो अर्थात कोई भी हो, चाहे डाकनी साकनी पिशाचनी किन्नर वेताल आदि भूत पिशाच गण, जो भी हमारे गण हैं भोलेनाथ के, सब कुछ इसमें दिया गया है अथर्ववेद में। इन्हीं का वर्णन किया है, कौन से पिशाच को कब प्रसन्न करना है, कौन से देवता को, किस, कौन से राक्षस को कौन सी आहुति दी जाती है, कौन सी आहुति किस बलि को आधार पर दी जाती है। तो ये सारी चीजें आपको सीखने के लिए अथर्ववेद से ही मिलती है। ठीक है ना। तो जैसे कहते हैं ना, बोले कि उन्होंने तो दक्षिणी विद्या सीख लिया, दक्षिणी विद्या भी इसी में है, सब कुछ विद्या इसी में है। जादू टोना, अच्छे बुरे कर्म जो भी आप करते हैं, सब कुछ इसमें है। ठीक, तो अथर्ववेद ने सब कुछ पहले लिख चुका था, आज हम लोग कर रहे हैं, आज हमारे हम पढ़ रहे हैं। ठीक, तो यजुर्वेद, शुक्ल यजुर्वेद और उसमें हमारा कृष्ण यजुर्वेद दो शाखाओं में बटा हुआ है। उसमें कर्मकांड का काम होता है, इसमें तंत्र मंत्र जादू टोना का काम होता है। ऋग्वेद हमारा पठन पाठन देवताओं को बुलाने के मंत्रों के लिए होता है। सामवेद हमारा संगीत का वेद कहलाता है। चार वेदों का वर्णन है, चतुर्वेदा है, चत्वारः वेदा हमारा पाठ है। चत्वारों वेदों के आधार पर यहाँ सूक्ष्म रूप में वर्णन किया गया था। इसके बाद अगला हमारा जो पैराग्राफ है इसमें ये चीजें बताई गई हैं, आप देखेंगे चारों वेदों का थोड़ा थोड़ा हम लोगों ने परिचय पढ़ा। अब हमारा ये पैराग्राफ हमसे क्या कह रहा है वो जरूर देखें। देखें जरा, एते सर्वे वेदाः मंत्राणां संकलनत्वेन संहिता अपि कथ्यन्ते, तदनन्तरं तदाख्या रूपेणानि ब्रह्माणानि ब्राह्मणानि बहूनि वर्तन्ते। कर्मकांड पराणि दार्शनिकी चिंतन पराणि आरण्यकानि शुद्ध दर्शन परा उपनिष उपनिषदश्च विकसिताः सर्वे अपि एते वेद संहितानां कृते पृथक पृथक सन्ति। अपि च वेदानाम् अंग रूपेण शिक्षा कल्प व्याकरणं विन विनरुक्त निरुक्त छन्दः ज्योतिषं च इति षड् वेदांगानि विपुलं साहित्यं प्रस्तुतवन्ति। सर्वमिदं मिलित्वा विशालं वैदिक साहित्यमिति वर्तते।
देखें इसमें, इसको पढ़ने के बाद अब एक एक शब्द पर आप टिप्पणी देख लेंगे, फिर इसके बाद इसका अर्थ देखेंगे। देखें ये छोटा सा पाठ था हमारा, ठीक। उन्होंने कहा है एते सर्वे, एते, देखें अब ते के एते बहुवचनांत पद है एतद का, ठीक है ना। आपने देखा होगा रूप चलता है प्रथमा द्वितीय में ऐसा एस बनता है, ठीक, ऐसा एसौ ऐसे बनता है ना, ऐसा एसौ एते, तो एते बहुवचनांत पद है। प्रथमा में ऐसा, द्वितीय में क्या होगा एसौ, फिर इसके बाद बनेगा एते। एते सर्वे, सर्वे ये भी हमारा बहुवचनांत पद है। एते सर्वे वेदाः मंत्राणाम संकलन, ये सभी वेद हमारे मंत्रों से संकलन किए गए हैं, मंत्र ही सब में किए गए हैं। वेदाः में प्रथमा का बहुवचन, मंत्राणाम में षष्ठी का बहुवचन, संकलन त्वेन तृतीया का बहुवचन लगा हुआ है। फिर संहिता में प्रथमा का बहुवचन, अपि माने भी, और कथ्यन्ते में भी बहुवचनांत पद लगा है, कथयति कथयता कथ्यन्ते। तदनंतरम इसके बाद तद आख्य, तदाख्य, तद्याख्य, ठीक, तद अलग हो जाएगा, आख्य अलग हो जाएगा। रूपाणी, तद्याख्य रूपाणी में प्रथमा का बहुवचन लगा हुआ है। ब्रह्मणानि, इसमें भी प्रथमा का बहुवचन, बहुनी में भी प्रथमा का बहुवचन, वर्तन्ते में भी बहुवचनांत पद लगा हुआ है। कर्मकांड पराणी, इसमें भी प्रथमा का बहुवचन, दार्शनिक चिंतन पराणी, इसमें भी प्रथमा का बहुवचन, आरण्यकानि, इसमें भी प्रथमा, फलम फले फलानि, आर्यन आरण्यकानि, आरण्य आरण्ये आरण्ये आरण्यकानि, ऐसे बनेगा, ठीक। फिर इसमें बनेगा पराणम पराणे पराणानि, दार्शनिक चिंतन पराणे, ठीक है ना। फिर शुद्ध दर्शन पराह प्रथमा का बहुवचन, उपनिषदश्च, यहां विसर्ग हो जाएगा, उपनिषदः प्लस च तो विसर्ग संधि, विकसिता में भी प्रथमा का बहुवचन पद लगा। सर्वे अप्येते, सर्वे अप्येते, तो यहां यण संधि होगी, एक मिनट देख लेना है आपको, ये लिखा हुआ है सर्वे प्लस अपि प्लस एते, इतना देख लेना है। तो यहां ये समझ लेना कि ये प्रथमा का बहुवचन पद पूरा लगा हुआ है, ठीक। अब देखें यहाँ सर्वे पी, सर्वे पी, तो यहाँ सर्वे प्रथमा का ये बहुवचनांत पद है तो ये आ हो जाएगा, तो पूर्व रूप संधि हो जाएगी। कौन सी? पूर्व रूप संधि। पूर्व रूप संधि कहती है कि पहले ए हो और बाद में आ हो तो आ का अवग्रह हो जाता है। तो यहाँ देखें ये हो जाएगा सर्वे पी, ये यहाँ चंपक पुष्पक न्याय न खंडाकारो न विधीयते, तो ये आ हमारा कैसा हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा सर्वेपि, सर्वेपि हो गया प्लस एते हो जाएगा। अब यहां पर हमारी क्या हो जाएगी, यण संधि लग जाएगी, यहां यण संधि होगी, तो यहां तो पूर्व रूप संधि हो गई है, ये अंगा पदांता दति, यहां लगेगी यण संधि, तो यण संधि का सूत्र होगा हमारा एको यणचि, कौन सी होगी यण संधि, जिसका सूत्र होता है हमारा कौन, एको यणचि, इको यणचि, और इको यणचि हमारा सूत्र क्या कहता है? ई, उ, ऋषि और लिरी। ई के स्थान पर या, उ के स्थान पर वा, ऋषि के स्थान पर रा और लिरी के स्थान पर ला। ये हमारा यण संधि का फॉर्मूला है। तो यहां देख लें, सर्वेपी में देखें जरा, लिखा हुआ है सर्वेपी, सर्वेप कर देना है और ई ई को बाहर निकाल लेना है और एते कर दिया। देखें जरा, लिखा है सर्वेपी, सर्वेप और ई के स्थान पर हो जाएगा या प्लस एते। अब इसको मिलाएंगे तो ये हमारा बनेगा सर्वेप्यो, सर्वेप्यो और आधा है या, या आधा है तो एते का ए मात्रा लग जाएगी और ते हो जाएगा सर्वेप्येते, सर्वेप्य एते। तो सर्वेप्य हमारा क्या बन गया है, यहाँ पूरा रूप बन गया, यण संधि का रूप हो गया, पा हमारा आधा हो गया। ठीक, तो यहाँ हमारी यण संधि हो गई है। आगे देखें, आगे हमारा रहेगा ये सर्वेप्य, फिर वेद संहिता नाम में षष्ठी का बहुवचन हो जाएगा, वेद संहिता नाम में षष्ठी का बहुवचन। फिर इसके बाद दिए कृति, ये भी बहुवचनांत पद है। पृथक पृथक संति में भी प्रथमा का बहुवचन लगा, अस्ति स्था संति अपि माने भी, चा माने और। वेदा नाम अलग हो जाएगा, वेदा नाम षष्ठी का बहुवचन और अंग रूपेण में तृतीय विभक्ति, वेदा नाम अंग रूपेण में पूरे में तृतीय विभक्ति। ठीक, वेदों के अंग कितने अंग को रूप बचेगा, पहला शिक्षा, दूसरा कल्प, तीसरा व्याकरण, तीसरा चौथा निरुक्त, फिर इसके बाद दिया है छंद, ज्योतिष चा और चा, ज्योतिष चा षड वेदांगानी। इस प्रकार से छह वेद के वेदों के अंग हैं। विपुलम साहित्यम, और इसमें बहुत साहित्य प्रस्तुत बनती, बहुत सारे विशाल साहित्य को प्रस्तुत किया गया है। सर्वविदम, सर्वम इदम अलग हो जाएगा, सर्वम इदम मिलित्वा, सब कुछ इसमें मिल रहा है। विशालम वैदिकम साहित्यम इति वर्तते, इस विशाल वैदिक साहित्य को ही साहित्य कहते हैं। इसमें विशाल वैदिक साहित्य वर्णित है। समझ में आया होगा। तो क्या दिक्कत है? एते सर्वे वेदा मंत्राणाम सकल सत्वेन इति कथ्यन्ते, इन सभी वेदों में मंत्रों को संकलित किया गया है और इसे हम क्या कहते हैं, संहिता कहते हैं। इसके बाद तदाख्य रूपाणी ब्रह्माणी, इसको ब्राह्मण लोग, बहुत से ब्राह्मण लोग इसका क्या है, कर्मकांड आदि में परायण करते हैं। दार्शनिक चिंतन परायणी अरण्यकानी वन, अरण्यकों में, ठीक, और अपने दार्शनिक चिंतन में, शुद्ध दर्शन में है, और उपनिषद आदि में इसका क्या है, विकसित किया गया है। और सर्वे भी सभी सभी भी वेद संहिताओं को पृथक पृथक अलग अलग करके इनको अलग अलग रूप में पढ़ा जाता है। कई अरण्यक होते हैं, कई दार्शनिक चिंतन होते हैं, कई शुद्ध दर्शन पर होते हैं, उपनिषदों को पढ़ते हैं, ठीक। और फिर वेदा वेदों के अंगों को विभाजित किया गया, शिक्षा कल्प तरु व्याकरणम निरुक्तम संधा वेद ज्योतिषम षड वेदांगानि विपुलम। ठीक, इस प्रकार से वेदों के छह अंग बताए गए। इसमें सबसे श्रेष्ठ बताया गया मुखम स्मृतम व्याकरणम। ठीक, इसमें व्याकरण सबसे श्रेष्ठ माना गया। वैसे तो श्रेष्ठ सब कुछ है, छंदा पादौ तु वेदस्य, ठीक, छंदों को पैर माना गया है वेदों का और व्याकरण को मुख माना गया है। अगर आपकी व्याकरण शुद्ध हो गई है तो पूरा वेद आपका शुद्ध हो जाएगा, और पूरा वेद सही हो गया है तो आप छंदों के छंद सीख गए हो तो आप चलने लगोगे संस्कृत में। ठीक, चलिए आगे देखेंगे, इसका अर्थ थोड़ा सा देख लेंगे, अर्थ पर चर्चा करें। इन सारे वेद मंत्रों में देखो, इन सारे वेद मंत्रों का संग्रह होने के कारण इसे संहिता भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? संहिता भी कहते हैं। इसके बाद वह व्याख्या शास्त्र, ब्राह्मण ग्रंथ, कर्मकांड आदि अनेक रूपों में पाए जाते हैं, जैसे दार्शनिक चिंतन, आरण्यक, शुद्ध दर्शन शास्त्र, उपनिषद आदि इसके विकसित किए गए हैं। ये सभी वेद संहिता के अलग अलग रूप हैं। फिर भी वेदांग के रूप में छह, वेदांग के रूप में शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष छह वेदांग के विशाल साहित्य को प्रस्तुत करते हैं। ये सब मिलकर विशाल वैदिक साहित्य के रूप में विद्यमान है। आप चाहे शिक्षा मनोविज्ञान उठा लीजिए, चाहे आप कल्प सूत्र उठा लीजिए, चाहे व्याकरण उठा लीजिए, चाहे निरुक्तश्च उठा लीजिए, छंद छंद शास्त्र पिंगल मुनि का उठा लीजिए, ठीक, तो ये सब पिंगल शास्त्र को उठा ले तो कहीं ना कहीं हर जगह हमारा वेदों को रखा गया है। तो वेद के आधार पर पूरा वर्णन हमारा अब छोटे छोटे रूपों में दे दिया गया है, जिसको हम वेद के रूप में ही, ये ना माने कि हम व्याकरण पढ़ रहे हैं, संस्कृत पढ़ रहे हैं तो हम वेद नहीं पढ़ रहे हैं, सब में वेदों का ही अंश है। चाहे आप ग्रामर पढ़ लीजिए, चाहे छंद पढ़ लीजिए, चाहे ज्योतिष पढ़िए, और चाहे आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं वो भी, और चाहे कल्प को पढ़ लीजिए, चाहे कुछ भी पढ़िए, आपको सब जगह वेद ही वेद मिल रहा है। ये क्लास हमारी यहीं तक थी और आगे हम बहुत जल्द आपके लिए इसके आगे का भाग लेकर के आएंगे। तब तक के लिए अद्भुत बैच की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you. जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।